है। आज के इस नए वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कुछ अलग हटके। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप वीवो के हैंडसेट यूज करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त आपको ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ काम में आ जाएगा। और अदर भी फ़ोन यूज करते हैं तो आपको कुछ सेटिंग जो है खोजना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे इस तरीके से आप यूज़ कर पाएंगे। जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप कोई भी व्यक्ति आपको जो है लिंक भेजता है तो जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करते हैं तो आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन ना होके कोई भी दूसरा ब्राउज़र ओपन हो जाता है। या आप चाहते हैं कि हम मन चाहे ब्राउज़र जो हमको आसान लगता है, जो हम इजीली तरीके से उस ब्राउज़र को यूज कर पाएंगे, वो आपको लिंक पे क्लिक करने के बाद वो नहीं मिलता, यानी कि दूसरा ही ब्राउज़र आपको ओपन हो जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। तो ये इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। आप मन चाहे ब्राउज़र जो है यूज कर सकते हैं। अगर आप किसी भी लिंक पे क्लिक करेंगे, किसी भी ब्राउज़र में आपको लगता है कि नहीं ये ब्राउज़र हमको चलाने में, इस्तेमाल करने में, यूज करने में बहुत ही आसान होता है, तो वही ब्राउज़र ओपन होगा, दूसरा कोई भी default browser ओपन नहीं होगा। तो ये जो है कैसे किया जाता है, तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं।
तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि वीवो के तरफ से जो default browser सेट किया गया है, आप किसी भी लिंक पे अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए वीवो का ही ब्राउज़र यहाँ पे ओपन होगा। तो यहाँ पे जो है अगर इसको बदलना चाहते हैं, अगर आप मन चाहा अपना जो है ब्राउज़र सेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप बने रहिए। तो सबसे पहले आपको करने के लिए क्या करना होगा, तो यहाँ पे सेटिंग में आपको आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद सबसे नीचे आना है। तो अगर आप जो है वीवो का Z one pro set use कर रहे हैं तो सबसे पहले आप यहाँ पे नीचे आएंगे, देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन एंड परमिशन, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो अगर आप जो है वीवो का Z one pro phone handset जो यूज नहीं कर रहे हैं, तो आप अगर दूसरा फ़ोन यूज कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आपको जो है मोर सेटिंग में आना पड़ेगा। एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ पे default app setting में आ जाएगा। मैं दूसरे मोबाइल के बताया। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं परमिशन मैनेजमेंट पे आप क्लिक करेंगे। तो ये क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे में देखिए default app setting, तो आपको यहाँ पे भी कहीं भी मोबाइल में मिल जाएगा default app setting. ये बहुत ही ज़रूरी है आपके फ़ोन में जो है, अगर आप खोज लेते हैं default appsetting तो ये आपको मिल जाएगा। तो ये है vivo Z 1 pro में अब मैं आपको बता रहा हूँ। अगर अदर फ़ोन में है तो मैं आपको बताया कि पहले आपको मोर सेटिंग में जाना होगा, उसके बाद एप्लीकेशन में जाना होगा, उसके बाद आपको default browser यहाँ पे मिल जाएगा, यानी कि डिफ़ॉल्ट ऐप्स सेटिंग मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे।
तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप ब्राउज़र को चेंज करना चाहते हैं तो ब्राउज़र पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम चलिए ब्राउज़र पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे देखिए ब्राउज़र डिफ़ॉल्ट में सेट किया हुआ है, तो आप मनचाहे ब्राउज़र को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। जो सबसे आसान यूज करने में आपको लगे वही आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। चाहे तो आप विडमेट सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे तो और भी ब्राउज़र आप यहाँ पे ऐड करके सेट कर सकते हैं, चाहे तो आप क्रोम ब्राउज़र ही आप यहाँ पे सेट करते हैं। तो मैं जो हूँ काफ़ी दिन से क्रोम ब्राउज़र का उपयोग करता हूँ और ये हमको जो आसान भी लगता है यूज करने में और इजी भी लगता है। तो चलिए हम यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र पे है, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्रोम ब्राउज़र पे हम क्लिक कर दिए हैं, ये मेरा हो गया सेट। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं होंगे ये लिंक जो है क्रोम ब्राउज़र पे ही ओपन होगा। तो ये देखिए हम लिंक पे क्लिक कर दिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये देखिए क्रोम ब्राउज़र ओपन हो चुका है। पहले जो दूसरा ब्राउज़र ओपन हो रहा था, लेकिन अब जो है क्रोम ब्राउज़र ओपन हो रहा है। यहाँ से आप इसको डेस्कटॉप मोड में भी आप कर सकते हैं, यानी कि ये जो है काफ़ी आसान है इस ब्राउज़र को यूज करना और बाकी ब्राउज़र से भी ये अच्छा है, काम करता है और डाउनलोड भी करने में काफ़ी ज़्यादा आसान है। तो आप इसी तरीके से कर सकते हैं। फिर से मैं एक बार एक बार आपको दिखाना चाहता हूँ। जैसे हम किसी लिंक पे क्लिक करते हैं तो ये देखिए आपका मनचाहा ब्राउज़र यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो आप इसी तरीके से अपना जो है default browser को सेट कर सकते हैं।
किसी भी ब्राउज़र को आप यहाँ पे मनचाहे ब्राउज़र को यहाँ पे उपयोग में ला सकते हैं। किसी भी अगर लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो जो आप ब्राउज़र डिफ़ॉल्ट में सेट किए हैं उसी ब्राउज़र के थ्रू वो लिंक जो है ओपन होगा। तो यहाँ पे आपको काम करने में भी और कुछ डाउनलोड करने में भी काफ़ी ज़्यादा आसान होगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं और समाप्त करने से पहले और इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हम नीचे बेधड़क कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि Instagram पे फॉलो करना तो नीचे भी उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, प्रोवाइड करा दिया गया है लिंक, तो आप वहां पे क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।